Hello everyone, welcome to StudyIQ Judiciary. I am Shimi Srivastava और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CrPC के प्रोविजंस। ठीक है, अब हम जो CrPC के प्रोविजन पढ़ने वाले हैं इसको हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, स्पेशली Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे कि कौन से कौन से एरिया से क्वेश्चन बनते हैं और आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। Here in this session not only targeting UP judiciary but targeting आपका Chhattisgarh judiciary also, West Bengal also, uh, this uh, Uttarakhand also, right? तो इन सारे स्टेट्स को हम टारगेट कर रहे हैं, उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस मेजर लॉ को कवर अप कर रहे हैं। जस्ट पे अटेंशन here, ठीक है, बस एक बार ध्यान से सुनते जाओ, जिन जिन एरिया से जिन जिन पॉइंट से आपके क्वेश्चन बनते हैं वो सारी चीजें हम कवर करेंगे इस पूरे सेशन में और आगे सीरीज में, right. A very good evening to everyone. I am good Tarun, how are you? Ambika, a very good evening. चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस एक्ट के फर्स्ट सेक्शन से। और फर्स्ट सेक्शन क्या कहता है कि भाई मेरे इस एक्ट का क्या नाम है, मैं कहां पे लागू होऊंगा। तो इस एक्ट का क्या नाम है आपका? Criminal procedure, code of criminal procedure 1973, right. Now extend कहां पे होता है? ये एक्सटेंड होता है आपका होल ऑफ इंडिया पे, ठीक है, एक्सटेंड होता है होल ऑफ इंडिया पे। Now one more important thing यहाँ पे जो आपसे पूछी जा सकती है, वो जो ज्यादातर पूछी जाती है वो पूछी जाती है सेक्शन 2 से, जो बात करता है डेफिनेशन क्लॉज की, ठीक है, जो बात करता है डेफिनेशन क्लॉज की। जस्ट अ सेकेंड, चलो ठीक है, डेफिनेशन क्लॉज को देखो एक बार फटाफट। सबसे पहली इंपॉर्टेंट डेफिनेशन की बेलेबल ऑफेंसेस को क्या होते हैं? तो बेलेबल ऑफेंसेस कौन से ऑफेंसेस होते हैं जो आपके फर्स्ट शेड्यूल में दे रखे हैं, ठीक है। Bailable offences means an offence which is shown as bailable in the first schedule. अब वहां पे ऑप्शंस में आएगा और वही ऑप्शंस आपको मार्क करके आने हैं Prelims एग्जामिनेशन में। क्या कह रहा है कि बेलेबल ऑफेंस कहां पे डिफाइंड है? वो बेलेबल ऑफेंसेस जो आपके फर्स्ट शेड्यूल में दे रखे हैं या which is made bailable by any other law for the time being in force, and non bailable offence means any other offence, ठीक है। अब बेलेबल ऑफेंस का क्वेश्चन आया मान लो, तो वो बेलेबल बेलेबल ऑफेंस कहां पे दे रखा है? फर्स्ट शेड्यूल में दे रखा है या फिर किसी दूसरे लॉ में दे रखा है, दोनों ही मार्क करके आने हैं, ठीक है, दोनों ही मार्क करके आने हैं। वेरी नाइस, ठीक है। और नॉन बेलेबल ऑफेंस मतलब जो दूसरे ऑफेंसेस हैं वो नॉन बेलेबल ऑफेंसेस हैं आपके। Now B is important charge जो हम आपका 210 से पढ़ते हैं, ठीक है, 210 ऑनवर्ड जो हम पढ़ते हैं आपका चार्ज, उसके रिस्पेक्ट में दे रखा है I am sorry, I am sorry, दो सौ दस नहीं, इनफैक्ट सारा आपका कंटेंट दे रखा है दो सौ ग्यारह, दो सौ ग्यारह, दो सौ बारह, दो सौ तेरह, दो सौ चौदह ऑनवर्ड जो चार्ज के बारे में बता रखा है वो, ठीक है, वो सारी चीजें चार्ज में दे रखी है। और charge includes any head, it can be more than one, it can be more than one. Now next देखो कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होता है, वो ऑफेंसेस जहां पे पुलिस ऑफिसर अरेस्ट कर सकता है बिना वारंट के, ठीक है। तो कॉग्निजेबल ऑफेंस कौन से हुए, वो ऑफेंसेस जहां पे पुलिस ऑफिसर अरेस्ट कर सकता है बिना वारंट के, पुलिस ऑफिसर में अरेस्ट विदाउट वारंट और in accordance with the first schedule और any other law for the time being in force, ठीक है। तो कॉग्निजेबल ऑफेंस हो गया, ध्यान रखना टू, टू सी में दे रखा है। Now this section भी इंपॉर्टेंट है, तो टू ए में दे रखा है आपका बेलेबल ऑफेंस, बी में दे रखा है चार्ज के बारे में, और कॉग्निजेबल के बारे में दे रखा है सी में। जस्ट अ सेकेंड, कुछ टेक्निकल एरर है, एक सेकेंड, ठीक है। आगे आप दिख रहा है सबको, चलो नेक्स्ट यहाँ पे क्या कह रहा है आपका, see it is a quick revision, rapid revision है, बहुत बड़ा CrPC है, हमें जल्दी जल्दी सब कंप्लीट करना है, एग्जाम भी पास में आ रहा है, तो ये नहीं कि मैम ने आपने डिटेल में नहीं बताया, एग्जामिनेशन में क्या पूछा जाएगा वो हमारा यहाँ मेन कंसर्न है, ठीक है। तो पहली बात तो टू ए डेफिनेशन का नंबर जो है आपका वो भी याद होना चाहिए, सेक्शन टू ए में डिफाइन कर रखा है बेलेबल ऑफेंस, बी में चार्ज, सी में कॉग्निजेबल ऑफेंस। Now complaint क्या है, कंप्लेंट यहाँ पे अगेन कंप्लेंट की डेफिनेशन को एग्जामिन करने के लिए what is important कि आप ये देखो, कोई भी एलिगेशन, कोई भी एलिगेशन चाहे वो आपने ओरली करी है या फिर ओरली करी है या फिर आपने राइटिंग में करी है, किसको, मजिस्ट्रेट को, ठीक है। कोई एलिगेशन जो आपने तो ओरली जाके एलिगेशन लगाया है या रिटर्न में लिखित में दिया है मजिस्ट्रेट को विद अ व्यू, ताकि वो उस कंप्लेंट पे, उस जो आपने एलिगेशन लगाया है उस पे एक्शन ले under this code, that some person whether known or unknown has committed an offense but that does not include police report। और यहां से आपका बनता है Prelims का क्वेश्चन, ठीक है, यहां से आपका बनता है Prelims का क्वेश्चन कि क्या कंप्लेंट में पुलिस रिपोर्ट आती है, तो कंप्लेंट में पुलिस रिपोर्ट नहीं आती है, ध्यान में रखना, ठीक है। चलो नाउ आगे देखो, हाई कोर्ट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जामिनेशन के लिए, बस यहाँ पे ये ध्यान रखना कि कंप्लेंट आप कंप्लेंट में आपका आ, क्या कहते हैं, पहली बात पुलिस रिपोर्ट नहीं आती, ये राइटिंग में भी हो सकती है, ओरली ओरल भी हो सकती है, मजिस्ट्रेट को करी जाती है कंप्लेंट, ठीक है। और यहाँ पे इस व्यू से उस पर एक आप एलिगेशन लगा रहे हो किसी भी पर्सन पे, चाहे आप उसको जानते हो या नहीं जानते हो, आप उस पर एलिगेशन लगा रहे हो ओरली या राइटिंग में, मजिस्ट्रेट को बता रहे हो ताकि मजिस्ट्रेट उसके खिलाफ कोई एक्शन ले इस कोर्ट के अंडर, बट यहाँ पे वो चीज इंक्लूड, पुलिस रिपोर्ट आपका इंक्लूड नहीं होगा। चलो आगे देखो, आगे क्या कह रहा है, high court, that is not very much important for the examination. Ji inquiry, अब यहां पे क्या कह रहा है, इंक्वायरी, तो इंक्वायरी की कौन सी स्टेज होती है, the moment trial ends inquiry begins, ठीक है। तो यहाँ पे Every inquiry other than trial conducted under the court by the magistrate. Inquiry कौन कंडक्ट करता है? मजिस्ट्रेट कंडक्ट करता है, ध्यान रखना है। इन्वेस्टिगेशन कौन करता है? पुलिस ऑफिसर करता है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली देखो कि क्या कह रहा है, इंक्वायरी मतलब कि अदर देन ट्रायल, ट्रायल को छोड़ के इंक्वायरी किसके द्वारा करी जा रही है? मजिस्ट्रेट द्वारा करी जा रही है, ठीक है। तो देयर इज अ क्या कहते हैं, एक मैप होता है जहां पे हम कहते हैं कि भैया इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, ठीक है, उसके बाद इंक्वायरी और विजडम ऑफ नॉलेज। आज ही सारा खत्म करना है क्या मैम rapid revision में? आई होप ज्यादा से ज्यादा मैं पढ़ा दूं ताकि आ, कल हम और आ, आगे बढ़े और फिर नए नए सब्जेक्ट्स भी पढ़ें। किसी भी सब्जेक्ट से अनएम्प्लॉयड इंजीनियर, किसी भी सब्जेक्ट से मैं हमेशा कहती हूँ कि कोई भी आपका फेवरेट सब्जेक्ट हो आप उससे स्टार्ट कर सकते हो, नॉट एन इशू। किसी भी सब्जेक्ट से आप कर सकते हो जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट हो। चलो आगे देखो, इन्वेस्टिगेशन अगेन मैंने क्या बताया, इन्वेस्टिगेशन कौन करता है? पुलिस ऑफिसर करता है, ठीक है। तो investigation includes all proceeding under this code for the collection of evidence. Investigation क्यों करता है पुलिस ऑफिसर? कॉमन सेंस क्यों कर रहा है कि भाई उसके खिलाफ कंप्लेन आई, एफआईआर उसने दर्ज करी, ठीक है, जो भी पर्सन लेकर आया कि भाई उसको उसको फलाने पर्सन के खिलाफ जो है एफआईआर दर्ज करनी है। अब उसके खिलाफ आपको उसका गिल्ट प्रूफ करने के लिए यहाँ पे एविडेंसेस वगैरह तो कलेक्ट करने पड़ेंगे, उसको पकड़ना होगा, अक्यूज पर्सन को पकड़ना होगा, अरेस्ट करना होगा, उसके प्रोविजंस भी आपके CrPC में दे रखे हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि एविडेंस को कलेक्ट करने का काम किसका होता है? पुलिस का होता है, ठीक है। पुलिस ऑफिसर कंडक्ट करती है आपकी इन्वेस्टिगेशन या कोई दूसरा person, but that other person must not be a magistrate, right, who is authorised by the magistrate in this behalf. Clear? अब ये सारी कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है जो क्लियर हुई या नहीं, एक बार थम्स अप कर दो फटाफट। क्या स्पीड बहुत तेज हो रही है या मैं थोड़ा और स्लो करूं? Give me a thumbs up, hurry up, फटाफट जल्दी बताओ, फिर हम आगे देखेंगे। चलो come on come on come on. Ambika ठीक है, स्पीड क्लियर है सब, धीमी नहीं करूं स्पीड, ठीक है, थैंक यू. चलो आगे देखो, आगे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन कौन सी है? जुडिशियल प्रोसीडिंग्स, जो भी आपकी जुडिशियल प्रोसीडिंग इंक्लूड करता है वो सारी प्रोसीडिंग्स जो भी in course of which the evidence is और uh, जहां पे आप लीगली ओथ लेते हो, ठीक है। तो बेसिकली इतना इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जामिनेशन के लिए। What is important is 2L जो बात कर रहा है नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की, ठीक है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की बात कर रहा है, जहां पे कह रहा है कि पुलिस ऑफिसर के पास अथॉरिटी नहीं है कि वो अरेस्ट नहीं कर सकता बिना वारंट के, ठीक है। तो बेसिकली दो बातें, कॉग्निजेबल ऑफेंस में हम अरेस्ट कर सकते हैं बिना वारंट के, पुलिस ऑफिसर के पास पावर है। नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में आप पुलिस ऑफिसर के पास पावर नहीं है जब तक मजिस्ट्रेट ना कहे, जब तक मजिस्ट्रेट के पास वो भेज देता है कि भाई जब जैसे ही कोई कॉग्निजेबल मैटर आता है पुलिस ऑफिसर के साथ तो वो कहता है भाई मजिस्ट्रेट के पास जाओ, मेरे पास कोई पावर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में पुलिस ऑफिसर के पास पावर नहीं है, वो अरेस्ट नहीं कर सकता बिना वारंट के, ठीक है। चलो आगे देखो, notification not so important, offence Offence means, again offence भी इंपॉर्टेंट नहीं है, वही दे रखा है जो सेक्शन uh, आपका आईपीसी में जैसे बता रखा है वैसे ही ऑफेंस का मतलब वही दे रखा है। An act and omission punishable by law, कोई भी ऐसा एक्ट या कोई भी ऐसा ओमिशन जो पनिशेबल है लॉ द्वारा, for the time being in force and includes any act in respect of which an complaint had been made under section 20 of the cattle trespasser act, not very important. Now what is important next is police report. ठीक है, एग्जाम के लिए नेक्स्ट क्या इंपॉर्टेंट है, पुलिस रिपोर्ट। और पुलिस रिपोर्ट क्या होती है, जो आ, आपकी चार्जशीट फाइल करता है। ठीक है, इन्वेस्टिगेशन करने के बाद एक फाइनल चार्जशीट फाइल करता है पुलिस ऑफिसर मजिस्ट्रेट को, उसको हम क्या कहते हैं, पुलिस रिपोर्ट कहते हैं, जो दे रखा है आपका सेक्शन 173 के क्लॉज 2 में, सेक्शन 173 क्लॉज 2 में। ठीक है, चलो very nice. 2R police station not again very important, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर इंपॉर्टेंट है, यू में दे रखा है। ठीक है, टू सेक्शन 2 you में दे रखा है पब्लिक प्रोसिक्यूटर मींस कोई भी पर्सन जिसको अपॉइंट किया गया है सेक्शन 24 के अंदर, वो भी हम देखेंगे कि क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, कौन अपॉइंट करता है। ठीक है, and acting under the direction of the public prosecutor, या कोई भी पर्सन जो एक्ट कर रहा हो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के डायरेक्शन में। Next what is important, summon case and victim. ठीक है, अब यहाँ पे अगेन इंपॉर्टेंट, सम्मन केसेस वो केसेस होते हैं जो रिलेट करते हैं किसी ऑफेंस में and not being an offence. अब एक बार मुझे सम्मन और वारंट केसेस में कितनी कितनी सजा होती है आप में से कोई बताए, आप में से कोई बताए क्विक, आप में से कोई बताए सम्मन केसेस में कितनी कितनी सजा मिलती है और वारंट केस में कितनी सजा मिलती है। Summon cases and warrant cases के बारे में क्या जानते हैं आप लोग, बताओ जल्दी फटाफट कमेंट करके बताओ। Summon cases means a case relating to an offence not being a warrant case. Come on, summon cases less than 2 years in summon cases, okay, and warrant cases more than 2 in warrant cases. Very nice, very nice, very nice, correct. ठीक है, बिल्कुल सही। Now next is victim. यहाँ पे एक चीज इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, Prelims के लिए जो चीज इंपॉर्टेंट है वो अभी मैं मार्क करवा देती हूँ कि डब्ल्यू ए जो है आपका 2009 में ऐड किया गया है। ठीक है, देखो 2009 में ऐड किया गया है, ये ध्यान रखना, अमेंडमेंट हुआ है, अमेंडमेंट से ऐड हुआ है। Victim means a person who has suffered any loss और इंजरी। ऑब्वियसली विक्टिम नाम से मतलब कि भाई किसी पर्सन को जिसको लॉस हुआ है, जिसको कोई इंजरी हुई है, ठीक है, cause by the reason of an act और omission for which an accused person have been charged, and the expression victim includes his, her, his or her guardian और लीगल हायर। और यहां से आता है Prelims का क्वेश्चन कि विक्टिम्स में कौन-कौन इंक्लूड होता है, उसके गार्डियन और लीगल हायर भी इंक्लूड होते हैं। यहां से Prelims का क्वेश्चन बनता है। ठीक है, now next is warrant cases. Again अब यहाँ पे जो आपने बताया वही दे रखा है वारंट केस में। Warrant case means a case relating to an offence punishable with death, imprisonment for life और imprisonment for a term exceeding 2 years. तो 2 साल से ऊपर की सजा आर वारंट केसेस, 2 साल से कम में एज अ सम्मन केसेस, जैसा आप सबने मुझे बताया। ठीक है, तो यहाँ पे आपका डेफिनेशन जो है खत्म होता है। वीडियो ब्लर आ रही है, might be some connection error from your end, मेरे एंड से कोई दिक्कत नहीं है। आवाज तो आ रही है ना मेरी? एक बार आवाज आ रही है? वीडियो ब्लर आ रही है अगर तो might be an network error from your end, मेरे एंड से यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। आवाज आ रही है, ठीक है, all clear, sorted sorted sorted. चलो आगे देखो, now moving ahead to section three, और सेक्शन थ्री से जो है आपका जो यहाँ पे रेफरेंस दिया गया है, अगेन इसके लिए मैं आपको एक चार्ट से समझाऊंगी। यहाँ से आगे आने वाले सारे सेक्शंस जो आपके सेक्शन जो है सिक्स है, सिक्स से जो क्वेश्चंस आपके आते हैं that is important. एक बार सेक्शन सिक्स देखो, यहाँ पे क्या कह रहा है, classes of criminal court, very very important part, यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है Prelims में भी और Mains में भी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि ये क्लासेस दे रखे हैं आपके कोर्ट ऑफ सेशन, ठीक है, judicial magistrate first class, judicial magistrate second class and executive magistrate, ठीक है। अब इन सब के बारे में आगे आने वाले सेक्शंस में बता रखा है कि भाई कोर्ट ऑफ सेशन कौन सा है, सेक्शन नाइन में बता रखा है, ठीक है। Similarly judicial magistrate first class, second class, उस तरीके से बता रखा है। नाउ लेट्स सी एक बार सेक्शन सेवन, ठीक है, एक बार I make it make a chart for you people, ठीक है, एक बार देखो, जस्ट अ मिनट। अब यहाँ पे सेक्शन सिक्स में हमने क्या देखा, सेक्शन सिक्स में हमने क्या देखा आपका कि सेक्शन सिक्स बात करता है कोर्ट ऑफ सेशन की, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की, जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास की और आपकी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की, राइट। नाउ सेक्शन सेवन में बता रखा है इसके रिस्पेक्ट में टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, ठीक है। अब टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में देखो एक स्टेट होता है, ठीक है, पहले देखो एक स्टेट होता है, यहाँ ये हम लोकल एक्ट्स में भी पढ़ते हैं, ठीक है। सपोज ये स्टेट है, स्टेट को डिवाइड किया जाता है डिविजन्स में, ठीक है, स्टेट को डिवाइड किया जाता है आपका डिविजन्स में, उसके बाद वो डिवीजन जो है फर्दर डिवाइड होता है डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। नाउ दिस इज स्टेट, ये डिवीजन हो गया, ठीक है, उसके बाद उसको डिवाइड किया आपने डिस्ट्रिक्ट्स में, और डिस्ट्रिक्ट्स के बाद आते हैं आपके सब डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, उसके बाद आते हैं सब डिस्ट्रिक्ट्स, उसके बाद आता है आपका तहसीलदार, उसके बाद आता है आपका नायब तहसीलदार, ठीक है। ये सारी चीजें I write it here. सबसे पहले क्या आता है आपका स्टेट, एक स्टेट है, उसके बाद क्या आता है आपका, उसके बाद आता है डिवीजन, स्टेट को फर्दर डिवाइड किया जाता है डिवीजन में, और यही बात जो है आपकी लिखी हुई है बेर एक्ट के सेक्शन सेवन में, ठीक है। और डिवीजन को फर्दर डिवाइड किया जाता है आपका डिस्ट्रिक्ट में, फिर डिस्ट्रिक्ट फर्दर डिवाइड होता है सब डिस्ट्रिक्ट में, सब डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और उसके बाद ये सब डिस्ट्रिक्ट आगे फर्दर डिवाइड होता है तहसील में और फिर आगे नायब तहसील में, नायब तहसील में। ये बात आपकी कहाँ पे दे रखी है? सेक्शन 7 में दे रखी है। और state government in consultation with high court ये सब जो है करता है, ठीक है। ये डिवीजन जो है बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट और आपका high court, state government plus high court consult करता है हाई कोर्ट से, ठीक है। कंसल्टेशन विद हाई कोर्ट ये जो है टेरिटोरियल डिवीजन होता है यहाँ पे। और कोई भी अमेंडमेंट या ऑल्टर करना है वो भी state government in consultation with high court करता है। Clear? I hope it is clear. आगे देखो नेक्स्ट नेक्स्ट सेक्शन है आपका सेक्शन 8। अगर आप इसको पढ़ोगे तो सेम बात निकली निकलेगी, एक बार आप देख लो फिर ताकि आप आगे से सही से रेफरेंस ले पाओ। क्या कह रहा है? Every state be a session division and shall consist of division, uh, session division, and every session division shall for the purpose be a district or consist of uh, districts, right? Now uh, provided that every metropolitan area uh, shall have a separate session division and districts, ठीक है। State government may after consultation with the high court, after consultation with the high court alter कर सकता है लिमिट या नंबर ऑफ सच डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। High court supreme sorry state government high court से कंसल्ट करके ऑल्टर कर सकता है, लिमिट नंबर वगैरह चेंज कर सकता है डिस्ट्रिक्ट और डिविजन्स की, right. State government after consultation with the high court divide करता है किसी भी डिस्ट्रिक्ट को into sub divisions and alter कर सकता है उसके लिमिट या कितने नंबर ऑफ सब डिविजन्स हैं वो सब कौन करता है? स्टेट गवर्नमेंट करता है in consultation with, after consultation with the high court, ठीक है। The session division, district and sub division existing in the state at the commencement of the court shall be deemed to have been formed under this section. Clear? I hope it is clear. Now आगे देखो, आगे क्या कह रहा है, आगे सेक्शन 8 मेट्रोपॉलिटन एरियाज के बारे में बात कर रहा है। इसमें ध्यान रखने वाली बात क्या है कि मेट्रोपॉलिटन एरियाज वो होते हैं जिसमें पॉपुलेशन आपकी 1 मिलियन होती है, ठीक है, दैट्स इनफ, और कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इस सेक्शन से। Now comes a very important section, that is section 9, ठीक है, court of session. Now court of session में आपको क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है, देखो कोर्ट ऑफ सेशन में आपको क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है, एक बार ये देख लो। सेक्शन 9 में पढ़ना उसको खुद से, ठीक है, मैं पूरा बेराक से रीडिंग नहीं करा रही हूँ, आपको बस पॉइंटर्स बता देती हूँ कि कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहले सेक्शन 9 जो बात करता है कोर्ट ऑफ सेशन की, ठीक है, सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है सेक्शन 9, ठीक है। और इसमें क्या चीज इंपॉर्टेंट है आपकी, इसमें कह रहा है कि आ, कौन स्टैब्लिश करता है इसको, स्टैब्लिशमेंट कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट स्टैब्लिश करती है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट स्टैब्लिश करती है कोर्ट ऑफ सेशन। इसमें जज अपॉइंट कौन करता है, हाई कोर्ट। जज अपॉइंट कौन करता है, जज अपॉइंट कौन करता है? हाई कोर्ट अपॉइंट करता है, ठीक है, हाई कोर्ट अपॉइंट करता है। हाई कोर्ट इसमें एडिशनल सेशन जज और असिस्टेंट सेशन जज भी अपॉइंट कर सकता है। अगर हाई कोर्ट को हाई कोर्ट को लगे कि भाई उसको आगे फर्दर अपॉइंट करना है तो यहाँ पे एडिशनल और असिस्टेंट सेशन जज भी अपॉइंट किया जा सकता है। एडिशनल प्लस असिस्टेंट सेशन जज भी हाई कोर्ट अपॉइंट कर सकती है, ठीक है। नेक्स्ट is uh, क्या चीज इंपॉर्टेंट है, अगर मान लो सेशन जज आपका एब्सेंट है, ठीक है, अगर ये कोर्ट ऑफ सेशन में सेशन जज अगर आपका ये एब्सेंट है तो कौन चार्ज लेता है यहाँ पे, तो कौन चार्ज लेता है आपका असिस्टेंट सेशन जज चार्ज लेता है, ठीक है। आ, अगर मान लो सेशन जज एब्सेंट है तो यहाँ पे एडिशनल असिस्टेंट सेशन जज जो है प्रिसाइड करता है, और अगर वो भी एब्सेंट है तो उसके बाद सीजीएम प्रिसाइड करता है, ठीक है। मतलब कि अगर सेशन जज नहीं है तो असिस्टेंट सेशन जज प्रिसाइड करता है, और अगर असिस्टेंट सेशन जज भी नहीं है तो सीजीएम प्रिसाइड करता है। और ये सारी चीजें आपकी कहाँ पे दे रखी हैं, सेक्शन नाइन में दे रखी हैं, ठीक है। ये सारी चीजें कहाँ पे दे रखी हैं, सेक्शन नाइन में दे रखी हैं। अभी भी क्लियर नहीं दिख रहा क्या स्क्रीन? अभी भी क्लियर नहीं दिख रही क्या? एक बार मुझे सबसे पहले ये बताओ कि स्क्रीन क्लियर दिख रही है? Wisdom of knowledge, okay fine, got it. Section nine got it. Bare act clear है, सब कुछ क्लियर है, ठीक है। चलो ये कुछ पॉइंटर्स आपको सेक्शन नाइन के समझ में आए कि यहाँ पे स्टैब्लिश कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट स्टैब्लिश करती है, जज सेशन जज कौन अपॉइंट करता है, हाई कोर्ट अपॉइंट करती है। हाई कोर्ट चाहे तो वो एडिशनल और असिस्टेंट सेशन जज भी अपॉइंट कर सकती है। अगर सेशन जज पिक्चर में नहीं है, अगर वो एब्सेंट है तो असिस्टेंट सेशन जज प्रिसाइड करता है, और अगर असिस्टेंट सेशन जज भी एब्सेंट है तो उसके बाद सीजीएम प्रिसाइड करता है। ये चीज इंपॉर्टेंट है आपका बेर एक्ट से, ठीक है। चलो आगे देखो, now come back to the Bare Act. अब यहाँ पे सेक्शन नाइन में यही सारी बात कही गई है। पहली बात, स्टेट गवर्नमेंट स्टैब्लिश करता है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट स्टैब्लिश करता है, जैसे मैंने बताया कोर्ट ऑफ सेशन हर सेशन डिवीजन में, और हर कोर्ट ऑफ सेशन में जो है प्रिसाइड होता है एक जज to be appointed by high court. क्या बताया था कि हाई कोर्ट जो है अपॉइंट करता है सेशन जज को। नाउ अगर हाई कोर्ट चाहे तो वो अपॉइंट कर सकता है एडिशनल सेशन जज भी और असिस्टेंट सेशन जज भी उसको, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज, अगर सेशन जज में अगर क्या कहते हैं कोई एब्सेंट है तो वहां पे कौन प्रिसाइड करेगा? अगर मान लो सेशन जज इज वेकेंट, इसकी सीट वेकेंट है और कोई मैटर है अर्जेंसी का, तो कौन प्रिसाइड करेगा? असिस्टेंट सेशन जज करेगा। अगर वो भी नहीं है तो सीजीएम करेगा, ठीक है। ये बात आपकी दे रखी है बेर एक्ट में, clear. Now moving ahead, next section देखो, सेक्शन टेन जो बात करता है सबऑर्डिनेशन ऑफ असिस्टेंट सेशन जज। नाउ यहाँ पे क्या कह रहा है कि कौन सबऑर्डिनेट रहेगा, तो यहाँ पे बस इतनी सी बात ध्यान रखनी है एग्जामिनेशन के लिए, जो इंपॉर्टेंट है Prelims एग्जामिनेशन के लिए, कि आपका जो सेशन जज है उसके नीचे आता है असिस्टेंट सेशन जज, ठीक है, ये इसका सबॉर्डिनेट होता है। सेशन जज का सबॉर्डिनेट कौन होता है? असिस्टेंट सेशन जज सबॉर्डिनेट होता है। और यही बात ये लिखी हुई है सेक्शन 10 में कि सारे सेशन जज जो होंगे वो सबॉर्डिनेट किसके होंगे? सेशन जज के सबॉर्डिनेट होंगे, in whose court, uh, they exercise jurisdiction, जिस कोर्ट में वो एक्सरसाइज करते हैं अपनी जुरिस्डिक्शन, ठीक है। और यहाँ पे कौन असिस्टेंट सेशन जज का क्या काम होगा, क्या बिजनेस होगा, वो कौन डिस्ट्रीब्यूट करेगा? ऑफ कोर्स सेशन जज करेगा, ठीक है। तो सेशन जज में from time to time make rule consistent with the code so as to the distribution of business among such assistant session जजेस, ठीक है। तो इन सारे असिस्टेंट सेशन जजेस में डिस्ट्रीब्यूट कौन करेगा काम बिजनेस? सेशन जज डिस्ट्रीब्यूट करेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, यहाँ पे कह रहा है सेशन जज में also make provision for the disposal of urgent application. Session जज यहाँ पे प्रोविजंस बनाएगा कि जहां पे एप्लीकेशन को अर्जेंटली डिस्पोज ऑफ करना है, ठीक है, in the event of absence or inability to act by additional or assistant session judge, and if there is no additional or assistant session judge, the chief judicial magistrate may and and every such judge or magistrate shall deem to have the jurisdiction to deal with such application, ठीक है। अगर वो नहीं होंगे तो आपका सीजीएम डील करेगा उन मैटर्स से, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट व्हाट इज इंपॉर्टेंट यहाँ पे, और क्या चीज, और कौन सा सेक्शन आपका इंपॉर्टेंट है? नेक्स्ट सेक्शन है सेक्शन 11, जो बात कर, एक सेकेंड, जो बात करता है कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की, जो बात करता है कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की, जस्ट अ मिनट। नाउ अब यहाँ पे कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की बात हो रही है सेक्शन 11 में, और यहाँ पे कह रहा है हर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, हर डिस्ट्रिक्ट में जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास होगा और सेकंड क्लास कॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेक्शन 10 में यही बात कही गई है कि ऑल, uh, असिस्टेंट सेशन जज shall be subordinate to session जज इन हुज कोर्ट। ये तो हो गया आपका, बता दिया कि उसके सबॉर्डिनेट होगा, अगर एब्सेंट होगा तो, uh, वहां पे सीजीएम, uh, प्रिसाइड करेगा। In every district, again section 11 court of judicial magistrate, section 11 में क्या कह रहा है कि हर डिस्ट्रिक्ट में not being a metropolitan area shall establish as many courts of judicial magistrate first class and of second class, ठीक है, as at such places जहां पे भी स्टेट गवर्नमेंट जो है कंसल्ट करने के बाद हाई कोर्ट से नोटिफाई करेगी। Now this is important examination के लिए, ठीक है। यहाँ पे हर एक डिस्ट्रिक्ट में जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास होगा और सेकंड क्लास होगा, और अपॉइंट कौन करेगा उन्हें? स्टेट गवर्नमेंट करेगी after consultation with the high court, ठीक है। ये चीज इसकी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। नाउ प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो है वो अपॉइंट होगा आपका हाई कोर्ट द्वारा। प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो होगा वो आपका कौन, कौन अपॉइंट करेगा? हाई कोर्ट अपॉइंट करेगी प्रिसाइडिंग ऑफिसर को। क्लॉज 2 में बहुत क्लियरली मेंशन कर रखा है यहाँ पे। Now moving ahead to the CGM and additional CGM. अब उसके रिस्पेक्ट में क्या कह रहा है सेक्शन 12 में कि हाई कोर्ट ही अपॉइंट करता है आपका, कर सकता है किसी भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास को एज chief judicial magistrate. ठीक है, तो हाई कोर्ट अपॉइंट कर सकता है किसी भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास को to be to act as a chief judicial magistrate. ठीक है, वो जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की तरह एक्ट करेगा, ये कौन बताएगा? हाई कोर्ट बताएगा। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्लॉज क्या कह रहा है यहाँ पे, that the high court may appoint any judicial magistrate of first class to be additional chief judicial magistrate. और यहाँ पे अगेन हाई कोर्ट ही अपॉइंट कर सकता है किसी भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास को to be additional chief judicial magistrate. ठीक है, and such magistrate have all the powers and functions जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की होती है अंडर दिस कोर्ट और under any other law for time being in force as the high court directs. ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के लिए चीज इंपॉर्टेंट है कि कौन अपॉइंट कर रहा है, आपका हाई कोर्ट अपॉइंट कर रहा है। ठीक है, हाई कोर्ट हाई कोर्ट जो है अपॉइंट कर रहा है किसी भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास को कि भाई अब आप जो है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की पावर्स और फंक्शंस को डिस्चार्ज करोगे। Clear? I hope it is clear. Now what else important है यहाँ पे एग्जाम से, एग्जाम के लिए इस सेक्शन 12 से इतना ही इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 13 कम्स जहां पे बात करता है स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट की। ठीक है, तो हाई कोर्ट जो है अगर रिक्वेस्टेड है सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट द्वारा confer any person who holds or has held any post under the government all or any of the power conferred or conferable by or under this code on judicial magistrate first class or second class in respect of particular case or to the particular classes of case in any other local area not being a metropolitan area. ठीक है, अब यहाँ पे हाई कोर्ट जो है किसके रिक्वेस्ट पे अपॉइंट कर रहा है special judicial magistrate? High court जो है सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पे अपॉइंट कर रहा है स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट। ठीक है, हाई कोर्ट अपॉइंट कर रहा है उनकी रिक्वेस्ट पे। नाउ यहाँ पे क्या कह रहा है कि कोई पर्टिकुलर केसेस को हैंडल करने के लिए, कोई पर्टिकुलर क्लास ऑफ केसेस को हैंडल करने के लिए स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स को अपॉइंट किया जा रहा है। ठीक है, now what is important, यहाँ पे कह रहा है हाई कोर्ट जो है एम्पावर कर सकता है स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट को कि वो एक्सरसाइज करेगा power of metropolitan magistrate in relation to any metropolitan area outside his local jurisdiction. ठीक है, अब इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए सेक्शन नंबर भी है कि स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट कहां पे दे रखा है, सेक्शन 13 में दे रखा है। अपॉइंट कैसे होते हैं, हाई कोर्ट किसके रिक्वेस्ट पे, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट पे। This is important from section 13। ठीक है, और यहाँ पे ध्यान रखना अपॉइंटमेंट सिर्फ हाई कोर्ट करता है। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ हाई कोर्ट कर रहा है, यहाँ पे अपॉइंटमेंट गवर्नमेंट नहीं कर रहा है। रिक्वेस्ट पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की हाई कोर्ट अपॉइंट कर रहा है स्पेशल मजिस्ट्रेट को। ठीक, चलो next is local jurisdiction of judicial magistrate, उसके रिस्पेक्ट में सेक्शन 14 दे रखा है। Now section 14 में क्या बता रखा है कि uh, यहाँ पे सीजीएम जो है, ठीक है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट डिसाइड करेगा लिमिट्स, क्या एरिया होगा, ठीक है, जिसके अंदर वो एक्सरसाइज करेंगे अपनी पावर, क्या किस क्या जुरिस्डिक्शन होगा, यहाँ पे कौन डिसाइड करेगा? चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो है डिसाइड करेंगे। Now subject now subject to the control of high court, chief judicial magistrate may from time to time define the local limits of the area within which the magistrate appointed under section 13 and 11, 11 and 13। और 11 और 13 किसकी बात करता है? कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की और स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट की। तो इनके एरियाज, इनका क्या एरिया होगा, जुरिस्डिक्शन क्या होगा, वो कौन डिसाइड कर रहा है? चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट डिसाइड कर रहा है। और ये बात कहाँ दे रखी है? सेक्शन 14 में दे रखी है। Clear? Now, provided that the court of special judicial magistrate may hold its sitting at any place within local area for which it is established. ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट है, अपॉइंटमेंट वाला पार्ट Prelims में पूछ लिया जाता है, तो ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये बस ध्यान रखना। Rest of the thing is not so important. ठीक है, आगे देखो सबऑर्डिनेशन ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, उसके लिए सेक्शन 15 बात करता है। अब अब सेक्शन 15 क्या कह रहा है? सेक्शन 15 कह रहा है कि सबऑर्डिनेशन की बात हो रही है और सिंपल से सबऑर्डिनेशन है भाई, सेशन जज, ठीक है, उसके बाद सीजीएम, उसके बाद उसके नीचे जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास। अब अगर इस तरीके से देखो, सबसे ऊपर कौन आता है आपका? सेशन कोर्ट आता है, उसके बाद चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, उसके बाद जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास। और यही सबऑर्डिनेशन की यहाँ पे इस सेक्शन में बात कर रखी है आपके सेक्शन 15 में। Clear? Now next is section 16, court of metropolitan magistrate. यहाँ पे कह रहा है कि state government, again state government high court से कंसल्ट करने के बाद हर आ, अब यहाँ पे जो लैंग्वेज यूज करी है वो क्या कह रहा है, in every metropolitan area they shall establish a metropolitan court. और कौन स्टैब्लिश करेगा? High court in consultation with the sorry state government in consultation with the high court. ठीक है, as को as many courts of metropolitan magistrate and at such places at the state government may after the consultation with the high court notify. ठीक है, नेक्स्ट कहता है प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन अपॉइंट करेगा? हाई कोर्ट अपॉइंट करेगा। As simple. Jurisdiction of power her metropolitan magistrate की एक्सटेंड होगी throughout the metropolitan area. ठीक है, पूरे जो, जो भी जिस भी एरिया होगा उस पर वो एप्लीकेबल होगी। ठीक है, आगे देखो, next is chief magistrate, chief metropolitan magistrate और एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। अब इसके रिस्पेक्ट में अगेन सेम चीज दे रखी है कि हाई कोर्ट ही अपॉइंट करता है यहाँ पे। High court in relation to every metropolitan area within its local jurisdiction appoint कर सकता है metropolitan magistrate to be chief metropolitan magistrate. किसी भी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को, एमएम को चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट बना देगा। ठीक है, कौन बनाएगा? हाई कोर्ट बनाएगा। हाई कोर्ट अपॉइंट कर सकता है किसी भी मेट्रोपॉलिटन मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को to be additional chief metropolitan magistrate. Similarly जैसे मैंने बताया था आपको उस वाले केस में, ठीक है, एडिशनल और असिस्टेंट वाले केस में सेम बात आपकी कर रखी है चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट में भी। Now next is special metropolitan magistrate. Again जैसे सेक्शन 13 में हमने पढ़ा था स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट, सेम चीज दे रखी है यहाँ पे भी। हाई कोर्ट जो है किसके रिक्वेस्ट पे? सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पे अपॉइंट कर सकता है आ, क्या कहते हैं, एक स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, ठीक है। यहाँ पे उसको अपॉइंट किया जाएगा आ, किसी जो मजिस्ट्रेट को, किसी भी मजिस्ट्रेट को जिसको आप एमएम कह रहे हो उसको आप स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट अपॉइंट कर सकते हो और यहाँ पे उसके पास सेम पावर्स होगी उस मजिस्ट्रेट मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की तरह। क्लियर। नाउ सेक्शन 19 जो है आपका, ये बात करता है सबऑर्डिनेशन ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स की। तो यहाँ पे सबऑर्डिनेशन में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है कि कैसे कैसे अपॉइंटेड होंगे। अब यहाँ पे ये चीज़ देखो यहाँ पे कि आपका है सेशन जज, ठीक है, सेशन जज के नीचे कौन आएगा, सीजीएम, या फिर यहाँ पे आप कह सकते हो एडिशनल सीजीएम, ठीक है, एडिशनल सीजीएम। उसके नीचे आएगा आपका मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या फिर एडिशनल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, ठीक है। इस तरीके से आपका यहाँ पे सबऑर्डिनेशन दे रखा है। एग्जाम के लिए नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसा नहीं है एग्जाम में प्रीलिम से पूछ लिया जाता है, ऐसा नहीं है। सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, स्पेशल स्पेशल्स कहाँ पे दे रखे हैं वो इंपॉर्टेंट है। Now come section 21, very important, special executive magistrate के बारे में। Now this is important, state government जो है अपॉइंट कर सकती है। देखो कौन अपॉइंट कर रहा है ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, ये एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन अपॉइंट कर रहा है, दैट इज इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे आपका स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो है, I guess I have left one section, executive magistrate, no it's okay it's okay it's okay, ठीक है चलो। स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के बारे में जो है आपका आ, क्या बता रहा है, यहाँ पे बता रहा है स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट कर सकता है, ठीक है, for such terms as it may thinks fit executive magistrate to be known as special executive magistrate. किसी भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को जिसको आप कहोगे special executive magistrate for a particular area और performance of a particular function, किसी पर्टिकुलर एरिया किसी पर्टिकुलर एरिया के फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए यहाँ पे स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स बना दिए जाते हैं। Now one more thing, I I guess I have left section twenty. Executive magistrates कौन से होते हैं? हर डिस्ट्रिक्ट में और हर मेट्रोपॉलिटन एरिया में स्टेट गवर्नमेंट जो है अपॉइंट करती है as many person as he thinks fit to be executive magistrate and shall appoint one of them to be district magistrate. अब ये चीज इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का सेक्शन नंबर और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को कौन अपॉइंट कर रहा है, स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट कर रही है हर डिस्ट्रिक्ट में और हर मेट्रोपॉलिटन डिस्ट्रिक्ट में, मेट्रोपॉलिटन एरिया में कौन अपॉइंट कर रहा है, स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट कर रही है। This is important. और यहाँ पे उनमें से ही, उन्हीं एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट से ही वो उनमें से एक को क्या बना देते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बना देते हैं। नेक्स्ट क्लॉज क्या कहता है, स्टेट गवर्नमेंट में appoint any executive magistrate to be additional district magistrate, और स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो अपॉइंट कर सकता है किसी भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को to act as a additional district magistrate and such magistrate उसके पास सेम पावर्स होंगी ऑफ द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट. जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास पावर्स होती हैं वही सेम पावर्स होंगी इस एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास, ठीक है, जैसा भी डायरेक्ट होगा आपका स्टेट गवर्नमेंट द्वारा। Clear, I hope it is clear. हाँ डेली होगी Shalini, very good evening, daily होगी, ठीक है। अब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट क्लियर हो गया, एक बार मुझे थम्स अप कर दो।
यही इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए इस, इस सेक्शन से। सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है और ये चीज इंपॉर्टेंट है। Now local jurisdiction of executive magistrate, local jurisdiction of executive magistrate के रिस्पेक्ट में क्या बता रहा है कि डीएम डिफाइन करेगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है यहाँ पे subject to the general control of the state government, कौन डिसाइड करेगा? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है from time to time define करेगा लोकल एरिया, लोकल एरिया को, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यहाँ पे ध्यान रखना, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के लिमिट्स कौन सेट कर रहा है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट सेट कर रहा है। District magistrate subject to the general control of the state government, ठीक है, ये चीज इंपॉर्टेंट है इस सेक्शन से। Now subordination of executive magistrate, उसके रिस्पेक्ट में क्या कहता है यहाँ पे कि सारे executive magistrate other than additional district magistrate shall be subordinate to the district magistrate. किसके सबऑर्डिनेट होंगे? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के सबऑर्डिनेट होंगे। और हर executive magistrate other than sub divisional magistrate exercising the power in the sub division shall also be subordinate to the sub divisional magistrate. SDM के सबऑर्डिनेट होंगे, subject however to the general control of the district magistrate. और जनरल कंट्रोल किसका होगा? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का होगा। Clear? Now this is important. Distribution of business कौन करेगा? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करेगा, from time to time rules बनाएगा और स्पेशल ऑर्डर्स देगा जो कंसिस्टेंट होंगे इस कोड के साथ, और डिस्ट्रीब्यूट करेगा business among the executive magistrate subordinate to him, जो भी उसके सबऑर्डिनेट होंगे उसके यहाँ पे बिजनेस कौन अलोकेट करेगा? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करेगा, and the allocation of business to the additional district magistrates, ठीक है। तो यहाँ पे ये बेसिकली सबऑर्डिनेशंस की बात हुई है। Clear? Is it clear? Give me a thumbs up, come on. हाँ, thumbs up, thumbs up, thumbs up, ठीक है, चलो, वेरी नाइस, वेरी नाइस। आगे देखो सेक्शन 24 जो बात करता है पीपी की। नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट, ये चीज इंपॉर्टेंट है और इसको ध्यान से पढ़ना भी है। अब 24 सेक्शन के रिस्पेक्ट में और सेक्शन नंबर भी, advocate Ranvijay Singh, a very good evening, ठीक है। अब सेक्शन नंबर यहाँ पे ध्यान रखना प्लीज, I know that बहुत मुश्किल होता है सेक्शन नंबर को याद करना, I understand that thing, but कुछ सेक्शंस के नंबर प्लीज याद कर लेना। जैसे एक 24 हो गया आपका, बहुत इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 9 हो गया, कोर्ट सेशन की बात करता है, ठीक है, उससे तो कंसेप्चुअली पूछेंगे कौन किसके सबऑर्डिनेट है ये पूछ लेते हैं, ठीक है, साथ में पूछ लेते हैं कौन अपॉइंट करता है, उन एरियाज से बस वैसे वैसे ही क्वेश्चंस बन के आते हैं। स्पेशल मजिस्ट्रेट कौन अपॉइंट करता है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट कौन अपॉइंट करता है, ये सारी चीजें आती हैं, कौन किसके सबऑर्डिनेट होता है। कंसेप्चुअल अभी तक जितना मैंने पढ़ाया उससे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं जो मैंने पॉइंटर्स आपको बताए उस सेक्शन के। नाउ कम्स यहाँ पे इससे सेक्शन नंबर भी पूछ लेते हैं, पब्लिक प्रोसिक्यूटर, पहली बात सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है आपका। दूसरा अब आगे इसकी एक एक क्लॉज पढ़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये। नाउ यहाँ पे क्या कह रहा है फर्स्ट क्लॉज में, इसका क्रक्स भी मैं बताऊंगी, क्लॉज पढ़ने के बाद इसका क्रक्स बता दूंगी इस सेक्शन का क्या क्रक्स है, ठीक है। फॉर एवरी हाई कोर्ट, हर हाई कोर्ट के लिए द सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, द सेंट्रल गवर्नमेंट और the state government shall after consultation with the high court, ठीक है, तो हर हाई कोर्ट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी, कंसल्ट करेगी हाई कोर्ट से और अपॉइंट करेगी एक PP, public prosecutor, and may also appoint one or more additional public prosecutor, APP.
For conducting in the court any prosecution, appeal or other proceedings on behalf of central government or state government as the case may be. Now पहले क्लॉज से क्या चीज क्लियर हो गई? पहले क्लॉज से चीज क्लियर हो गई सबसे पहले कि हर हाई कोर्ट जो है किसके किसके उस पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट क्या, क्या कहते हैं उसके कंसल्टेशन के बाद हाई कोर्ट के अपॉइंट करेगा आपका पब्लिक प्रोसिक्यूटर, ठीक है। फॉर हर हाई कोर्ट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट किससे कंसल्ट करने के बाद, हाई कोर्ट से कंसल्ट करने के बाद अपॉइंट करेगा पीपी, और अगर वो चाहे तो एक से ज्यादा आपका एपीपी भी अपॉइंट कर सकता है, ठीक है। And may also appoint one or more additional PP APP for conducting the case, proceedings को कंडक्ट करने के लिए, अपील को सुनने के लिए, प्रोसिक्यूशन के लिए यहाँ पे जरूरत होती है, ताकि वो जो भी केसेस हो रहे हैं on behalf of central government या फिर स्टेट गवर्नमेंट उनको देखें। Now, moving ahead to the next clause. Central government may appoint one or more uh, public prosecutor for the purpose of conducting any case or class of case in any district or local area. ठीक है, किसी पर्टिकुलर क्लास ऑफ केस के लिए, पर्टिकुलर केसेस के लिए किसी डिस्ट्रिक्ट किसी डिस्ट्रिक्ट में या फिर किसी लोकल एरिया में सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट कर सकता है एक या एक से ज्यादा PP. Next, for every district, her district के लिए state government shall appoint a PP and also may appoint one or more additional public prosecutor for the district, district के लिए। Provided that the PP or additional PP appoint one for one district may be appointed also to be the public prosecutor or additional public prosecutor as the case may be for the another district. एक डिस्ट्रिक्ट के लिए किया है वो दूसरे डिस्ट्रिक्ट के लिए भी काम कर सकता है। क्लियर? ये भी बहुत ज्यादा बहुत क्लियरली मेंशन कर दिया गया है, ठीक है। That is what I was asking कि क्या स्पीड बहुत तेज हो रही है, तो ए, बता दो मेरे को यार, तेज हो रही है तो मैं आराम आराम से बता दूंगी, कोई जल्दी नहीं है मेरे को, कोई जल्दी नहीं है। चल चल चल, ठीक है, एक बार फिर से बता देती हूँ मैं। सेक्शन 24 इंपॉर्टेंट है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर है, ठीक है। कभी कभी एग्जामिनेशन में पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहाँ पे डिफाइन किया गया है ये भी पूछ लिया जाता है। क्लॉज 1 यहाँ पे कह रहा है कि हर हाई कोर्ट में, ठीक है, हर हाई कोर्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट वो हाई कोर्ट से कंसल्ट करने के बाद अपॉइंट करती है पब्लिक प्रोसिक्यूटर, और वो चाहे तो एक से ज़्यादा पब्लिक एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर भी अपॉइंट कर सकती है, ठीक है, ताकि जो भी कोर्ट में केसेस कंडक्ट करने हैं, प्रोसिक्यूशन है या फिर अपील सुनने हैं, वो सारी चीज़ें स्टेट के बिहाफ से वो केस लड़े, ठीक है। पीपी जो होता है कि डार्क रेंजर, नहीं नहीं यार, मैं मैं डांटती नहीं हूँ किसी को, मैं बिल्कुल नहीं किसी को डांटती, don't worry, ठीक है। चलो ठीक है, अब यहाँ पे अपॉइंट करेगा कैसे सेंट्रल गवर्नमेंट और state government after the consultation of the high court, ठीक। Now next clause क्या कह रहा है, स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो वो अपॉइंट कर सकता है कि एक या एक से ज्यादा public prosecutor for the purpose of conducting case या पर्टिकुलर क्लास ऑफ केस, ठीक है, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में या लोकल एरिया में। नेक्स्ट क्लॉज क्या कहता है, हर डिस्ट्रिक्ट में स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो अपॉइंट कर सकता है पब्लिक प्रोसिक्यूटर, और वो अपॉइंट कर सकता है एक से ज्यादा additional public prosecutor for the district, district के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे प्रोवाइडेड that में क्या कह दिया further, that provided that public prosecutor या एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर जिसको अपॉइंट किया गया है एक डिस्ट्रिक्ट के लिए, वो दूसरे डिस्ट्रिक्ट में भी पब्लिक प्रोसिक्यूटर या एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर का, का काम कर सकता है, ठीक। नाउ नेक्स्ट फोर्थ क्लॉज क्या कह रहा है, the district magistrate shall In consultation with the session जज। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट किससे कंसल्ट करेगा? सेशन जज से कंसल्ट करेगा, फिर प्रिपेयर करेगा एक panel of names of a person who are in the opinion fit to be appointed for PP और एपीपी फॉर द डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट शैल, मैंडेटरी है, किससे कंसल्ट करेगा? सेशन जज से कंसल्ट करेगा, फिर प्रिपेयर करेगा एक नेम ऑफ द एडवोकेट जिनको वो वो एपीपी या पीपी बनाना चाहते हैं। Clear? I hope it is clear. Now fifth क्या कह रहा है? No person shall be appointed by the state government as public prosecutor और additional public prosecutor for the district unless his name appears in the panel of name prepared by the district magistrate. किसी भी पर्सन को आप पीपी या एपीपी नहीं बना देते, नहीं बना सकते जब तक उसका नाम उस पैनल में ना आ जाए। क्लियर? ये बात मेंशन आगे फोर फाइव में क्लियर कर दी, जब तक उसका नाम जो है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उस पैनल में सजेस्ट ना करे तब तक आप उसको पीपी और एपीपी नहीं बना सकते। नाउ नेक्स्ट क्लॉज क्या कह रहा है? ओवरराइडिंग आपका फिफ्थ क्लॉज जिसमें ये बात कही गई है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने अगर पैनल में नाम नहीं लिखा तो आप उसको पीपी और एपीपी नहीं बना सकते। उस बात को ओवरराइड करते हुए where in the state there exist a regular cadre of prosecuting officer the state government shall appoint a PP और additional PP among from only from among the person constituting such cadre. ठीक है, उसमें से अगर सिलेक्शन होना है तो वहाँ पे अब स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। ठीक, अब नेक्स्ट यहाँ पे regular cadre of prosecuting officer means a cadre of prosecuting officer which includes there in the post of public prosecutor. जहाँ पे कोई ऐसा होता है जहाँ पे पोस्ट निकलती है पब्लिक प्रोसिक्यूटर की, उस पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर केस में स्टेट गवर्नमेंट आपकी अपॉइंट करती है। ठीक है, प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर मतलब person by whatever name called appointed to perform the functions as a public public prosecutor और एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर और assistant public prosecutor. Now comes a very important clause, clause seven जो बात करता है आपके एलिजिबिलिटी की। ठीक है, a person shall be eligible to be appointed as public prosecutor. Clause four के बाद आपका क्लॉज सेवन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्लॉज फाइव भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कह रहा है a person shall be eligible to appointed as public prosecutor और additional public prosecutor only if he has been in practice for more than seven years. ठीक है, अब यहाँ पे लिखा है कि सात साल से ज्यादा की प्रैक्टिस होनी चाहिए, it must not be less than seven years, तभी आप एलिजिबल हो to become a public prosecutor और additional public prosecutor. Clear? Now central government और the state government may appoint for the purpose of any case और classes of case a person who has been in practice as an advocate for not less than ten years as a special public prosecutor. Now ये चीज इंपॉर्टेंट है आपके Prelims एग्जामिनेशन के लिए कि स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर के लिए क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए, दस साल का।
Not less than 10 years, और ये बात आपकी दे रखी है एट्थ क्लॉज में, ठीक है, एट्थ क्लॉज में ये बात दे रखी है। क्लियर। स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर 10 साल, पब्लिक प्रोसिक्यूटर 7 साल या एपीपी 7 साल। Provided that the court may permit the victim to engage an advocate of his choice to assist the prosecution under this subsection. Clear? Now, the period during which the person has been in practice as a pleader or has rendered services as public prosecutor or additional public prosecutor or assistant public prosecutor or other prosecuting officer by whatever name called shall be deemed to be a period during which such person has been in practice as an advocate. ठीक है, now comes a very important. अब यहाँ पे एक चीज देखो, सेक्शन 24 में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 24 में एक बात तो ये ध्यान रखना कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट कंसल्ट करता है हाई कोर्ट से, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात आपका पैनल वाली बात, ठीक है, कि पैनल में नाम यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट क्या करता है, कंसल्ट करता है किससे, सेशन जज से, फिर एक पैनल प्रिपेयर करता है, उस पैनल में नेम जाते हैं एडवोकेट के और फिर उनको सेलेक्ट किया जाता है पीपी के लिए और एपीपी के लिए। एलिजिबिलिटी अगेन आपका पब्लिक प्रोसिक्यूटर एपीपी के लिए 7 साल की है, 7 साल की प्रैक्टिस होनी चाहिए एज एन एडवोकेट, और स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर के लिए 10 साल है। क्लियर। नाउ ये तो हो गया आपका in case of public prosecutor. Now come to section 25, again very important, इसके भी सारे क्लॉजेज हम आराम से देखेंगे। सेक्शन 25 बात करता है असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर की। क्लॉज 1 क्या कह रहा है, स्टेट गवर्नमेंट शैल अपॉइंट हर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, एक या एक से ज्यादा assistant public prosecutor for conducting the prosecution in the court of magistrate. ठीक है, कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट्स के लिए यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो एक या एक से ज्यादा जो है असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर अपॉइंट कर सकता है। Now, the central government may appoint one or more assistant public prosecutor for the purpose of conducting any case or classes of cases in the court of session. ठीक है, अब यहाँ पे कह रहा है कि कोई भी पुलिस ऑफिसर वो एलिजिबल नहीं होगा आपका असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर के लिए अपॉइंटेड होने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज इंपॉर्टेंट है, अभी इसका रेफरेंस आगे भी आएगा। क्या कह रहा है, save as otherwise provided in subsection 3, no police officer shall be eligible to be appointed as APP. ठीक है, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर के लिए वो एलिजिबल नहीं है अपॉइंट होने के लिए पुलिस ऑफिसर कोई भी। नाउ नेक्स्ट क्लॉज देखो, where no assistant public prosecutor is available, मान लो असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर अवेलेबल नहीं है for the purpose of any particular case, the district magistrate may appoint any other person to be assistant public prosecutor. तो उस केस में अगर मान लो असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर नहीं है तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अपॉइंट कर देगा किसी पर्सन को to be assistant public prosecutor in charge of that case. ठीक है, now now comes this provided that, अब ये चीज जो है ये क्लॉज 2 से लिंक्ड है। Provided that a police officer shall not be so appointed, police officer eligible नहीं है एपीपी बनने के लिए, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर बनने के लिए। अब यहाँ पे कह रहा है provided that a police officer shall not be appointed If he has taken any part in the ex-, eh, investigation into the offense with respect to which the accused is being prosecuted or if he is the below, below the rank of inspector. तो यहाँ पे जब ये बात कही गई कि अगर कोई असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर नहीं है तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट किसी को कह सकता है कि भाई वो असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर बन, बना देगा वो, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है कि पुलिस ऑफिसर एलिजिबल नहीं है, पहली बात not below the rank of inspector, और दूसरी बात अगर उसने इन्वेस्टिगेशन में पार्टिसिपेट किया है उस पुलिस ऑफिसर ने तो वो पब्लिक, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर नहीं बन सकता। Clear? I hope it is clear. चलो नेक्स्ट इज, uh, नेक्स्ट सेक्शन देखो, again very important section, directorate of, uh, prosecution, section 25A बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, uh, डियर्स, क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है सेक्शन नंबर, ठीक है, 2005 में ऐड किया गया था इसको। अब यहाँ पे कह रहा है स्टेट गवर्नमेंट में establish a directorate of prosecution conduct, consisting a director of prosecution and as many deputy director of prosecution as it thinks fit. ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे अपॉइंट कर रहा है, एक इंपॉर्टेंट बात। दूसरा क्लॉज में क्या इंपॉर्टेंट है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बता रखा है। A person shall be eligible to be appointed as director of prosecution और deputy director of prosecution only if he is in practice as an advocate not less than 10 years. तो स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर के लिए भी 10 साल चाहिए और डायरेक्टर ऑफ, uh, प्रोसिक्यूशन के लिए भी आपको 10 साल चाहिए और डिप्यूटी डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्यूशन के लिए भी 10 साल चाहिए। दोनों की बातें एक ही क्लॉज में लिखी हुई हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। And such appointment shall be made by with the concurrence of Chief Justice of the High Court. Now this is important, state government वाली बात हो गई, ठीक है। क्लॉज 1 में यहाँ पे हमने देखा, यहाँ पे हमने देखा कि स्टेट गवर्नमेंट जो है आपका स्टैब्लिश करता है, स्टेट गवर्नमेंट स्टैब्लिश करता है, और यहाँ पे अपॉइंटमेंट के लिए क्या रिक्वायरमेंट चाहिए, 10 साल का एक्सपीरियंस और साथ में कॉन्करेंस चाहिए from the chief justice of the high court, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्लॉज क्या कह रहा है, मैम हिंदी में भी सवे कष्ट करें, I don't know. <laughs> चलो देखो नेक्स्ट देखो यहाँ पे आ, हिंदी में भी बोलूं, अच्छा ठीक है। Uh, the head of the Directorate of Prosecution shall be the Director of Prosecution who shall, uh, who shall function under the administrative control of the head of the home, home department of the state. ठीक है, यहाँ पे हेड कौन होगा, डायरेक्टर ही हेड होगा उसका, ठीक है। उस, uh, डायरेक्टरेट ऑफ प्रोसिक्यूशन का हेड कौन होगा, डायरेक्टर होगा, और जो किसके एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में होगा, home department of in the state के कंट्रोल में होगा। हर deputy director of prosecution shall be subordinate to director, of course director के नीचे आपका डिप्यूटी डायरेक्टर आएगा। Every public prosecutor, additional public prosecutor, special public prosecutor appointed by the state government under clause 1 or as the case may be under clause 8 of section 24 to conduct cases in the High Court shall subordinate to the director of prosecution. अब ये सारे लोग जो हैं इसके सबॉर्डिनेट होंगे, डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्यूशन के सबॉर्डिनेट होंगे।
क्लियर? नेक्स्ट क्लॉज क्या कह रहा है? अब every public prosecutor, additional public prosecutor, special public prosecutor appointed by the state government in clause 3 and 8 of section 24 to conduct the cases in the district court, and every assistant public prosecutor appointed under uh, section 25 shall be subordinate to the deputy director of prosecution. तो डिप्टी डायरेक्टर के नीचे कौन कौन से आएंगे? आपका असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर, ये उनके नीचे सबऑर्डिनेट होंगे। क्लियर? पावर और फंक्शंस क्या होंगी डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर की? यहाँ पे पावर और फंक्शंस के बारे में क्लॉज 7 में दे रखा है। पावर और function of director of prosecution and deputy director of prosecution के रिस्पेक्ट में, and the areas for which each deputy director of prosecution has been appointed shall be stated by notified by whom? State government notify करेगी उसके बारे में। Now provision of the section shall not apply on the advocate general of the state. Again important for the prelims. क्या कह रहा है कि जो प्रोविजन है इस सेक्शन के वो आपके एडवोकेट जनरल पे स्टेट के एप्लीकेबल नहीं होते हैं जब वो परफॉर्म कर रहे होते हैं function as of public prosecutor. Now I hope it is clear. एक बार मुझे यहाँ पे बताओ, ओके ऑल सेट, सब समझ में आया यहाँ तक? I just want कि यार आप सब जो है ना कोई भी छोटी छोटी गलती ना करके आओ। इसी वजह से मैं जो है जो भी पॉइंट जहाँ पे मुझे लग रहा है कि एग्जाम में क्वेश्चन बनता है वो मैंने आपको हाईलाइट करा दिए हैं। I hope आप जो है बेराक लेके बैठे होंगे ताकि आप उसमें मार्क कर सकते हो, और अगर नहीं बैठे हो तो कल से बेराक लेके बैठना। Clear? All set? All set. चलो चलो, वेरी नाइस, thank you. CrPC की क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। Student hit me please tell, student hit me please tell ma'am. हाँ एनीवेज ठीक है, इतने सारे लोग वॉचिंग है यार, प्लीज एटलीस्ट लाइक कर दो सेशन को, एटलीस्ट do this, इतना तो कर सकते हैं ना, बैठ के लाइक ही तो करना है टुक से। चलो ठीक है, so this was all about today session. आज के लिए मैं इतना ही डिस्कस uh, करूंगी। आगे कल जो है will be discussing from section 26 onwards. I request you people कि एक बार पढ़कर आना, थोड़ा सा रिवाइज करके आना, और कल अपने हाथ में बेरैक्ट रखना ताकि मैं लिखवा लिखवा कर आपको जल्दी जल्दी बता सकूं। कल नहीं, कल मतलब नेक्स्ट डे, कल तो छब्बीस जन छब्बीस जनवरी है तो कल it's an holiday, तो मैं जो है उसके बाद नेक्स्ट डे कंटिन्यू करूंगी इस क्लास को। ठीक है मैम, कल आईपीसी भी करवाइए। आईपीसी तो करवा दिया ना अर्जिता मैम ने। Happy Republic Day to all of you. IPC तो मैम ने करवा दिया ना, अर्जिता मैम ने आईपीसी का रिविजन करा दिया, don't worry. At what time? At 7 PM every day. जब तक CrPC खत्म नहीं हो रहा 7 बजे रोज मैं यहीं मिलूंगी, ठीक है, सेम टाइम सेम सेम जगह, ठीक है। चलो एक important announcement that is very important, ठीक है, वो अनाउंसमेंट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज लास्ट डेट है आपके सेल का, रिपब्लिक डे सेल का कल लास्ट डेट है, I am sorry कल लास्ट डेट है। तो अभी तक अगर आप सोच रहे हो कि आपको अभी प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है या आपको StudyIQ का कोर्स खरीदना है, तो अभी जाके फटाफट खरीद लो, क्योंकि कल सेल खत्म हो जाएगी और जो ये प्राइस आपके लिए स्लैश डाउन किए गए हैं, जो आपको कोड पे जो प्राइस मिल रहा है वो फिर नहीं मिलेगा और आगे आने वाले टाइम पे कोई भी फेस्टिवल भी नहीं बचा है तो कोई भी सेल नहीं आएगी, ठीक है। तो अगर आप भी प्लान कर रहे हो कि आपको टारगेट करना है आने वाली एग्जाम्स को, तो आप जाके Judiciary का कोर्स ले सकते हो, महापैक ले सकते हो। आ, देखो चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का दिखा रहा है, बाय now पे जाओ, प्रोमो कोड अप्लाई करो S H R, S H R promo code apply करो। जैसे ही अप्लाई करोगे you can see कि आपको जो है डिस्काउंट मिलेगा। Just just wait, S H R enter, तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे का मिल रहा है एक साल का महापैक, राइट। अब इससे ज्यादा क्या अच्छा होगा यार, सोलह स्टेट्स मतलब सोलह हजार रुपए से भी कम, एक एक स्टेट के लिए एक हजार रुपए भी नहीं देने पड़ रहे, राइट। तो अगर आप टारगेट कर रहे हो आने वाली वैकेंसीज को, चाहे वो Madhya Pradesh हो, आरजेएस हो, West Bengal हो, Uttarakhand हो, या फिर महाराष्ट्र हो, उड़ीसा हो, कोई भी स्टेट हो, तो अगर आप इन सबको टारगेट करना चाहते हो, Chhattisgarh को टारगेट करना चाहते हो, यूपी को टारगेट करना चाहते हो, तो आप हमारा Judiciary का कोर्स ले सकते हो। और ये महापैक आपको अभी अफोर्डेबल प्राइस में मिल रहा है सिर्फ कल तक, ठीक है, तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे में यूज करके सिर्फ मेरा कोड एस एच आर। अगर इन केस आपको स्टेट स्पेसिफिक कोर्स चाहिए तो वो भी आप ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे स्टेट स्पेसिफिक कोर्स मिल रहा है, अगेन यूज करके कोड एस एच आर आपको ये कोर्स मिलेगा नौ हजार नौ सौ निन्यानवे का। ट्रस्ट मी, इससे ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस नहीं हो सकता और आपको इससे ज़्यादा अच्छा कंटेंट एग्जाम को क्रैक करने के लिए वो सारी चीज़ें हमने इनकॉर्पोरेट कर रखी है इस कोर्स में, राइट। तो you just go straight forward and buy the course using the code S H R for the maximum discount, और किसी कोड से डिस्काउंट इतना नहीं मिलेगा, राइट। नाउ एक और इंपॉर्टेंट चीज जो बतानी है कि एग्जाम पास में आ रहा है यूपी के बच्चों के लिए, ठीक है, और Chhattisgarh का भी एग्जाम पास में आ रहा है, तो प्रैक्टिस के लिए we provide you test series as well. Chhattisgarh की Test Series भी दे रखी है, यूपी की Test Series भी दे रखी है, और सेम पैटर्न पे बना रखा है टेस्ट पेपर आपके लिए, ताकि आप एग्जाम से जाने से पहले अपने आप को तैयार कर सको कि हाँ जो भी गलती है वो अभी आइडेंटिफाई कर सको, टाइम मैनेजमेंट चेक कर सको अपना। ये सारी चीज़ों के लिए Test Series जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो यहाँ पे आप यूपी की Test Series ले सकते हो, अगेन बारह सौ निन्यानवे यहाँ पे प्राइस दिखा रहा है, यूज करके मेरा कोड एस एच आर आपको ये Test Series मिलेगी सिर्फ नौ हजार नौ सौ नौ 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 सौ निन्यानवे में, सॉरी नौ सौ निन्यानवे में मिलेगी, ठीक है, नाइन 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 में मिलेगी आपको यूपी की Test Series. क्लियर। नाउ एक और इंपॉर्टेंट चीज, not only UP की Test Series, Chhattisgarh की Test Series भी है जो आपको चार सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगी, अगेन यूज करके कोड एस एच आर। देखो कोड यूज करके ना एक जादू हो जाता है, एकदम मैजिक हो जाता है। तो बस एक कोड याद रखना है आपको एस एच आर, और कोई भी कोर्स खरीदो, Test Series खरीदो, you will get the maximum discount, right. So ma'am Rajasthan का कोर्स नहीं है एक्ट में, है, आपको दिखाती हूँ मैं, Rajasthan का कोर्स दिखाती हूँ, जस्ट वेट।
सी हर कोर्स है यहाँ पे, देखो व्यू ऑल पे जाओ, यहाँ पे देखो Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Haryana, Delhi, Maharashtra, Punjab, सी Rajasthan Judiciary का कोर्स है यहाँ पे, ठीक है। बाय नाउ पे जाओगे इस तरीके से अप्लाई करो, यहाँ पे promo code S H R, S H R apply करो। जैसे ही अप्लाई करोगे यू कैन सी आपको कोर्स मिलेगा सिर्फ 9,999 में, ठीक है। चलो ठीक है, सो दिस वाज ऑल। सारे स्टेट के भी आपको स्टेट ओरिएंटेड तैयारी करनी है तो स्टेट ओरिएंटेड तैयारी करने के लिए भी बहुत सारे कोर्सेज हैं, आप जाके देख सकते हैं and you can take the course which is which is more suitable to you, ठीक है। So this was all from my end. Thank you so much for being there, for being uh, connected with me here, and see you day after tomorrow at 7 p.m. आगे के प्रोविजंस को हम डिस्कस करेंगे। Thank you so much. Till then, take care, bye bye, ख्याल रखना और वर्क हार्ड, स्टडी वेल, ठीक है। चलो ओके बाय।